नमस्कार, मैं हूं विवेक और इस वीडियो में हम लोग आपके समक्ष उपस्थित इस दोहे की ससंदर्भ व्याख्या करने जा रहे हैं। यहाँ हम इन पंक्तियों की संदर्भ सहित व्याख्या देखेंगे एवं विशेष टिप्पणी पर भी बात करेंगे, क्या इस पर विशेष टिप्पणी की जा सकती है। चलिए बढ़ते हैं दोहे की तरफ, पहले पढ़ते हैं फिर संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या देखेंगे। अवधू मेरा मन मतवारा, उन्मुनि चढ़ा गगन रस पीवै, त्रिभुवन भया उजियारा। गुण करि ज्ञान ध्यान करि महुआ, भव भाठी करि धारा। सुषमन नारी सहज समानी, पीवै पीवन हारा। दोई पुड़ जोड़ चिगाई भाटी, चुआ महारस भारी। काम क्रोध दुई किया पलीता, छूट गई संसारी। सुनि मंडल में मंदला, सुनि मंडल में मंदला बाजे, तह मेरा मन नाचे। गुरु प्रसाद अमृत फल पाया, सहज सुषमना काछे। पूरा मिला तबै सुख उपज्यो, तप की उपनि बुझानी। कहै कबीर बहु बंधन छूटे, ज्योति ही ज्योति समानी। ये है पद्य, ठीक है। तो इस पर हम बात करेंगे कि किस प्रकार इसका संदर्भ लिखेंगे, प्रसंग लिखेंगे और व्याख्या करेंगे। चलिए संदर्भ की ओर बढ़ते हैं। तो संदर्भ कैसे होगा? प्रस्तुत पद्यांश निर्गुण भक्ति काव्य धारा के श्रेष्ठ कवि संत कबीरदास के मुखार बिंदों से उद्धृत बानियों का एक अंश है। कबीर की बानियों को बीजक काव्य ग्रंथ में संकलित किया गया है। बीजक, साखी, शबद तथा रमैनी तीन खंडों में विभाजित काव्य ग्रंथ है। तो इस प्रकार ये होगा संदर्भ। प्रसंग की ओर बढ़े तो प्रसंग किस प्रकार लिखेंगे उसे देखते हैं। यहाँ पर क्या बात हो रही है, उसका मूल भाव क्या है, वही प्रसंग होगा। देखते हैं, जैसे प्रस्तुत पद्यांश में संत कवि कबीरदास जी ने मदिरा निर्माण के रूपक की योजना करते हुए ब्रह्म साधना पर प्रकाश डाला है। कबीर कहते हैं कि, अब कबीर क्या कहते हैं उसको हम व्याख्या के अंदर देखेंगे कि अवधू मेरा मन मतवारा, कि अवधू मेरा मन जो है मतवाला हो गया है। उन्मुनि चढ़ा गगन रस पीवे, त्रिभुवन भया उजियारा। कि कबीर बताते हैं कि समाधि अवस्था में जाकर ये जो मेरा मन है यह आनंद के लिए मतवाला हो गया है। और आगे बताते हैं कि गुण करी ध्यान करी महुआ, भव भाठी करी भारा। यानी कि गुण, ज्ञान रूपी गुण और ध्यान रूपी महुआ, उसे भाव की भट्टी में पकाकर, जो कि भाव की भट्टी है, जो भार है, उसमें पकाकर सुषमन नारी सहज समानी पीवे पीवन हारा। अब सुषमन नारी का मतलब होता है सुषमना नाड़ी, पीवे मतलब पीता है, कि उसमें समाकर, सुषमना नाड़ी में समाकर उसको एक तरीके से वो मदिरा यानी सोम रस बन गया और उसका पान करता है।
आगे बात करते हैं तो काम क्रोध दुई किया पलीता छूट गई संसारी, यानी कि काम क्रोध ये सारी चीज़ें जो सांसारिक विकार हैं ये सब जल मिट गए हैं इस सोमरस का पान करने से। जो ईश्वर की भक्ति रूपी सोमरस है इसका पान करने से जो सांसारिक द्वेष है, विकार है, वो सब मिट गए हैं और मन में जो माया का आकर्षण होता है वह समाप्त हो चुका है। आगे क्या कहते हैं कि सुनि मंडल में मंदला बाजे तहाँ मेरा मन नाचे, यानी कि काम क्रोध मिट गया है, जो सांसारिक माया है वह छूट गई है। और जिधर मंदला, मंडल और मंदला, मंदला का मतलब क्या है, अगर हम यहाँ बात करें तो म-, मंडल और मंदला दो शब्द हैं। तो मंडल का मतलब होता है होता है चक्र और मादल का मतलब होता है मृदंग, ठीक है, कि यानी कि चक्र और मृदंग जिधर बजता है, यानी कि जिधर ईश्वर का भजन हो रहा है उधर ही मेरा मन नाचने लगता है, उधर ही जाने को आतुर है। पूरा मिला तबै सुख उपजो, कहते हैं कि ये जो रस है जब पूरा मिल जाता है तभी सुख की उपज होती है, उससे पूर्व सुख की उपज यानी कि सुख की प्राप्ति नहीं हो सकती, यानी कि सुख को महसूस नहीं किया जा सकता। जो ईश्वर प्राप्ति का, जो भक्ति का सुख है उसे प्राप्त, उसे समझा नहीं जा सकता। कहा कबीर भव बंधन छूटे ज्योत ही ज्योति समानी। कबीर कहते हैं कि ये जो भव का, ये संसार का बंधन है, ये सब छूट जाएगा। ज्योत ही ज्योति समानी, जैसे ही उस अलौकिक ज्योति में ये आत्मा रूपी ज्योति समाहित हो जाएगी, ये सारे भवबंधन छूट जाएंगे। तो इस प्रकार ये रही इसकी व्याख्या। विशेष टिप्पणी की बात करें अगर, तो इसमें कबीर ने रूपक अलंकार का प्रयोग किया है। मदिरा को जो है रूपक मानते हुए उसकी तुलना कर दी है ब्रह्म से। तो इस प्रकार ये हो गया यहाँ पर रूपक अलंकार। और भाषा की बात करें तो वही मिली जुली भाषा है, सदकक्कड़ी भाषा है, अमृत जैसे तत्सम शब्दों का प्रयोग भी यहाँ पर क-, कबीर ने किया है। तो इस प्रकार ये रहा इसका भावार्थ, संदर्भ और प्रसंग। मिलते हैं ऐसे ही किसी व्याख्या खंड के साथ, तब तक बने रहिए, देखते रहिए। कबीर की और सारे पदों की व्याख्याएं चैनल पर अपलोडेड हैं, आप जाकर देख सकते हैं। धन्यवाद।